नमस्कार दोस्तों, मैं रंजन कुमार आप लोग को इस ब्लॉग में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं पिछले वीडियो जो अभी लेटेस्ट वाला वीडियो डाला हूं, उस वीडियो में मैं बताया हूं कि re-joining आना शुरू हो गया। जितने भी भाई जो बीस चार दो हज़ार इक्कीस को ज्वाइनिंग लेटर आया था SSB में, उन दोस्तों ने जिसने जिसने ज्वाइन नहीं किया था और उसके बाद भी किसी ने कोई एप्लीकेशन कोई इंटीमेशन नहीं दिया था अपने बटालियन या training center में, उनका ज्वाइनिंग लेटर मतलब सेकंड अपॉर्चुनिटी के नाम से आना शुरू हो गया। अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा, आप जाके देख लीजिएगा। तो जब मैं वीडियो डाला हूं तो बहुत सारे दोस्तों का कुछ सवाल आ रहा है कि क्या सर जाने के बाद दोबारा मेडिकल होगा क्या, या ट्रेनिंग हम उसी साथ करेंगे जो पहले ज्वाइन किया था उस लड़कों लोग के साथ में करेंगे या बाद में करेंगे। तो चलिए उसी सवालों को लेके मैं आ गया हूँ। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, मैं ऐसे ही SSC GD से रिगार्डिंग वीडियो डाला डालते रहता हूँ, टिप्स एंड ट्रिक्स देते रहता हूँ। मतलब अगर आप SSC GD की तैयारी करते हैं तो आपको मेरा चैनल बहुत सारा हेल्पफुल कर सकता है। तो चलिए, पहला सवाल तो यही है कि बहुत सारे दोस्तों को सिर्फ अभी email आया हुआ है, मतलब बाई पोस्ट आया नहीं है।
सबसे पहले
तो मैं एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, email आया है फिर भी आपको बाई पोस्ट आपको डाक एक आएगा, एक या दो पेज का ही आएगा। जो पिछला जो ओरिजिनल ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट था उससे बनवा लेना है और अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके साथ में आठ हज़ार रुपया बताया था पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूँ, आप लोगों ने देखा भी होगा। आप कम से कम पंद्रह हज़ार दोस्तों के मन में ये भी सवाल आ रहा है कि क्या सर हम जाते जाते हम जाएंगे तो ट्रेनिंग मेरा शुरू हो जाएगा।
बहुत सारे रुपये लेके जाइए।
देखिए, ये आपकी जो ज्वाइनिंग दे रही है वो training center की नहीं दे रही है, आपकी जो ज्वाइनिंग दे रही है आपकी स्ट्रेंथ बटालियन में ज्वाइनिंग दे रही है। आप लोग देख सकते हैं जो पिछला स्ट्रेंथ बटालियन, हालांकि इसमें लिखा हुआ है, मैं अभी आप लेटेस्ट वाला वीडियो मेरा देखिएगा जो दो दिन पहले डाला हूँ, उसको देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा। उसमें जो आपका जो ज्वाइनिंग मतलब आपका जिस स्ट्रेंथ बटालियन के भर्ती हुआ था उस स्ट्रेंथ बटालियन में आपका ज्वाइनिंग दिया है, तो आप वहाँ जाना है, ना कि आपको training center में। तो इतना कंफर्म रहिए कि जो आपका ट्रेनिंग शुरू होगा कम से कम एक से डेढ़ महीना या दो महीना, मतलब कम से कम बता रहा हूँ एक महीना के बाद ही, एक डेढ़ महीने के बाद ही आपका ट्रेनिंग चालू होगा। तो आप आराम से जाइए जाइएगा तब। साथ में कुछ दोस्तों का ये भी सवाल आ रहा है कि सर अगर इस बार भी मैं नहीं ज्वाइन करूं, दस दिन के बाद ज्वाइन करूं तो क्या मतलब ज्वाइनिंग हो सकता है कि नहीं।
बटालियन में रहिए।
देखिए, जो डेट दिया है आप उस डेट में चले जाइए, क्योंकि इसमें दिया है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ओरिजिनल जो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट दिया था, मतलब बीस चार का जो दिया था, उससे छः महीने के बाद ऑटोमेटिक आपका मतलब कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल माना जाएगा। तो छः महीना होने से ऐसे ही चार महीना निकल गया है, एक दो महीना है, एक महीने का टाइम दिया है। वो सजेशन देते हैं कि आप जाइए वहाँ पे जाके तुरंत आप छुट्टी लेके आ सकते हैं, क्योंकि तुरंत ट्रेनिंग शुरू होने वाला नहीं है। ज्वाइनिंग कीजिए, दो चार पाँच दिन रहिए, देखिए अपना कैंप देख लीजिए और छुट्टी लेके आ जाइएगा, नहीं तो जाइए तो एक एप्लीकेशन दे दीजिएगा, सर हमको चार दिन पाँच दिन दस दिन बीस दिन का काम है, हम दस दिन के बाद ज्वाइन करना चाहते हैं, तो एक एप्लीकेशन दे दीजिएगा तो आपको छोड़ देगा तुरंत। लेकिन जाना जरूरी है, बाद में फिर मुश्किल हो जाता है। क्योंकि बहुत सारे दोस्त हम पर ही ब्लेम लगाने लगे थे कि सर आप ही के चलते मैं नहीं गया, मेरा ज्वाइनिंग नहीं आ रहा है, घर के लोग बहुत बोल रहा है। तो मैं अब ये बात नहीं सुनना चाहता हूँ। हालांकि इसके बाद आपका ज्वाइनिंग लेटर का कोई चांस नहीं है, आपका अब एक बार डायरेक्ट कैंसिलेशन का। बहुत सारे दोस्तों के मन में ये भी सवाल आ रहा है कि सर क्या हम अभी ज्वाइन करेंगे तो मेरा मेडिकल फिर से होगा क्या, या पिछला जो मेडिकल हुआ था उसी समय हो जाएगा। देखिए पिछला जो आपका मैं जो ज्वाइनिंग लेटर आया था, ओरिजिनल वाला ज्वाइनिंग लेटर, उसका मैं बहुत बारीकी से पढ़ा था। उसमें लिखा था कि अठारह महीना के अंदर अगर आप ज्वाइन करते हैं, मतलब मेडिकल के अठारह महीना के अंदर ज्वाइन करते हैं, तब आपका दोबारा ज्वाइनिंग नहीं होगा। लेकिन अठारह महीने के बाद ज्वाइन करते हैं तो दोबारा मेडिकल आपके वहीं पे होगा जहाँ पे आप, मतलब जहाँ ज्वाइनिंग आपको करना है वहाँ पे। अगर आप इस समय अनफिट हो जाते हैं, आपका अठारह महीना हो गया होगा, अगर नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, दोबारा मेडिकल नहीं होगा। लेकिन अगर हो अठारह महीना पूर गया पिछला मेडिकल से अभी का टाइम, तो आपका दोबारा मेडिकल होगा। मैं बता रहा हूँ इसमें पचहत्तर से अस्सी परसेंट लड़के को फिट कर दिया जाएगा। थोड़ा थोड़ा नॉर्मली कुछ प्रॉब्लम होगा तो उसको अंदर ही रख लेगा। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, जो दिखा दिखता हो कि हाँ ये इस लड़के को ये प्रॉब्लम है, तब थोड़ा सा मेडिकली प्रॉब्लम हो सकता है, मेडिकली अनफिट करके आपको बाहर निकाल सकता है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम। एक बात को मैं और क्लियर करना चाहता हूँ, बहुत सारे दोस्त को ये लग रहा है कि हम जब ज्वाइन करेंगे तो पिछले समय मतलब बीस चार को जो लड़के ज्वाइन किए हैं उसी लड़के के साथ मेरा ट्रेनिंग चालू हो जाएगा क्या? देखिए ऐसा संभव नहीं है और ऐसे होगा भी नहीं। अगर साथ में शुरू हो भी गया, उसी training center में आपको भेज भी दिया, तो आपसे चार महीना वो ज़्यादा ट्रेनिंग कर लिया है, आपसे चार महीना पहले वो पासिंग आउट परेड कर लेंगे और चार महीना बाद आपका पासिंग आउट परेड होगा, मतलब बैच दोनों का अलग हो जाएगा। हो सकता है training center उसी में दे दे, रिकमेंडेशन होगा तो training center में आपको भेज देगा, आप वहाँ पे जाके ट्रेनिंग कर सकते हैं, लेकिन बैच आपका अलग हो जाएगा, उसका बैच अलग हो जाएगा। चार पाँच महीना वो पहले से आपका ट्रेनिंग कर रहा था, चार पाँच महीना पहले उसका पासिंग आउट परेड हो जाएगा और आपका बाद में। हमको ये भी कमेंट किए थे कि सर हमारे पास जो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट आया था पहले, मैं उसी समय डॉक्यूमेंट बनवा लिया था, लेकिन मेरे को मतलब कोरोना हो गया इसीलिए मैं नहीं जा पाया था, तो क्या वही डॉक्यूमेंट वैलिड होगा क्या? वैलिड हो सक हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर जाइएगा तो बता दीजिएगा कि हमको ऐसे ऐसे हुआ था, मैं पहले ही बनवा लिया था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। डॉक्यूमेंट में लेके कोई प्रॉब्लम नहीं, बनवा लिया तो ठीक है, नहीं बनवाए हैं तो फिर से बनवा लीजिए। अगर बहुत सारे दोस्तों का सस्पिशन लग रहा है तो किसी दोस्त से उपरा लीजिए दूसरा वाला, दूसरा वाला तो किसी के पास होगा नहीं, जीरोक्स कॉपी भी होने से हो जाना था, लेकिन आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, पहले बनवा लिए हैं या अभी बनवा रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं, आप लेके जाइए, कोई दिक्कत नहीं होगा। वहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई दिक्कत ही नहीं होगा, पहले जो मिला है उसी से काम। चलिए अब इस वीडियो के लास्ट टॉपिक पर हम आते हैं। बहुत सारे दोस्त जो पहले किसी कारणवश रिजाइनिंग दे के आ गए थे, मतलब ट्रेनिंग खत्म हुआ नहीं था, मतलब ट्रेनिंग चालू हुआ नहीं था, उसके पहले ही रिजाइनिंग दे के आ गए। बहुत सारे दोस्त हमसे ये भी पूछे हैं कि सर क्या उनका भी re-joining आएगा क्या? देखिए मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहूँगा, लेकिन मेरे पास ऐसा केस आया था जो जो bsf के बहुत सारे लड़के थे वहाँ पे एप्लीकेशन दे के रिजाइनिंग दे के आ गए थे, लेकिन उनका ट्रेनिंग शुरू नहीं हुआ था उस समय। मतलब ज्वाइन किए दस या पंद्रह या एक महीने के अंदर बिना ट्रेनिंग शुरू किए हुए वो लोग आ गए। वो लोग आ तो गए, लेकिन चार पाँच महीने का जब ज्वाइनिंग शुरू हुआ, re-joining मतलब या सेकंड अपॉर्चुनिटी, तो इन लोगों का भी सेकंड अपॉर्चुनिटी आ गया था। तो हो भी सकता है फिफ्टी परसेंट हो भी सकता है, फिफ्टी परसेंट नहीं भी हो सकता है। इसके लिए मैं भी कंफर्म नहीं हूँ, इसलिए थोड़ा सा मैं कंफर्म नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन आप भी अपने पोस्ट ऑफिस में पता करते रहे। हाँ, मैं एक बार और बता दूँ, जितने भी दोस्त सेकंड अपॉर्चुनिटी का इंतजार कर रहे थे वो सभी कोई अपना अपने पोस्ट ऑफिस में जाके पता करे, क्योंकि सभी को बाई पोस्ट आएगा। जिसको ईमेल नहीं आया है उनका बाई पोस्ट आएगा, या जिनका ईमेल आ गया उनको भी बाई पोस्ट आएगा। बहुत सारे दोस्त ये भी पूछ रहे थे, सर क्या जो ईमेल आया है वही काम चल जाएगा, उसी को लेके जाएंगे? तो बिल्कुल चल जाएगा। मैं कमेंट में भी रिप्लाई दे दिया हूँ, बिल्कुल चल जाएगा। आप उसको आप निकलवाइए, जीरोक्स करके लेके जाइए, क्योंकि एक कॉपी आपको आया हो और दूसरा कॉपी आपके एस एन बटालियन में भी गया होगा, मतलब उसमें लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको भी लेके जाइए, पूरा डॉक्यूमेंट तैयार करके लेके जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप आराम से चले जाइए। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। मैं फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, जय हिंद।